रिसेंटली तीन सरकारें एक साथ आई एक एग्रीमेंट साइन करने के लिए, और वो एग्रीमेंट है ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट को डेवलप करने का। और यहां सरकारें कौन सी हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट, राजस्थान की स्टेट गवर्नमेंट और मध्य प्रदेश की स्टेट गवर्नमेंट। अब ये प्रोजेक्ट है बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि एक्चुअली ये सेकंड प्रोजेक्ट है अंडर अ बिग प्लान। वो बिग प्लान क्या है? वो है national perspective plan for interlinking of rivers. यानी इंडिया की जितनी रिवर्स हमारे यहां बहुत सारी है, उन रिवर्स को लिंक करने का, एक दूसरे से कनेक्ट करने का ये प्लान है। उसमें से ये एक छोटा प्रोजेक्ट आप कह सकते हो। इससे पहले जो प्रोजेक्ट हुआ था वो था केन बेतवा लिंकिंग प्रोजेक्ट। अब देखो, बात अगर इस बड़े प्लान की कर रहे हैं हम, तो ये कैसे शुरू हुआ? 1980 के टाइम पर हमने देखा, उस टाइम की मिनिस्ट्री ऑफ इरिगेशन, जो आज के टाइम पर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति बन चुकी है, उन्होंने इंडिया की गवर्नमेंट, इंडिया की पब्लिक सबके सामने ये प्लान रखा कि हम अपने यहां के टोटल 37 रिवर्स को एक दूसरे से जोड़ देंगे। और प्लान ये है कि जिन रिवर्स के पास पानी ज्यादा है, सरप्लस में है, और जिनके पास कम है, इन दोनों को अगर हम लिंक करते हैं तो एक बैलेंस हम बना सकते हैं पूरे इंडिया में। अब इन्होंने अपने प्लान में दो कंपोनेंट्स रखे, एक थे हिमालयन रिवर्स के और दूसरे पेनिनसुलर रिवर्स के। अब जो हिमालयन रिवर्स यहां पे आपको दिखेंगे, जैसे गंगा है, ब्रह्मपुत्रा वगैरह है, ऐसे टोटल इन्होंने सोचा कि 14 रिवर्स लिंकेजेस हम डेवलप करेंगे। और जो पेनिनसुलर रिवर्स है यहां के, गोदावरी, कावेरी वगैरह, ऐसे टोटल 16 इंटरलिंकेजेस बनाने का प्लान है। अब ये प्लान तो बन गया, लेकिन बहुत लोग सवाल पूछते हैं कि ऐसा बनाने की जरूरत ही क्या है। जरूरत यह है कि अगर आप ऐसी लिंकेजेस बनाते हो, लिंकेजेस का मतलब होगा कि आप कैनाल डेवलप करोगे, आप रिजर्वॉयर्स बनाओगे और दो रिवर्स कनेक्ट कर दोगे। ये करने के पीछे रीजन ये रहा कि आप अगर हिमालयन रिवर्स देखते हो हमारे यहां, वहां पर कंटिन्यूअसली पानी रहता ही रहता है, आपको 12 महीने पानी दिखेगा। और वो क्यों? क्योंकि यहां पर रेनफॉल से भी पानी आता है और साथ-साथ जो स्नो है मेल्टिंग होता रहता है, उससे भी पानी मिलता है। वही अगर आप बाकी पेनिनसुलर इंडिया देखो या फिर बहुत सारी ऐसी रिवर्स भी पाओगे जहां पर 12 महीने पानी नहीं दिखेगा आपको, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ रेनफॉल के ऊपर डिपेंडेंट है, तो इसलिए वहां पर पानी कम है। फिर आप देखो जो रेनफॉल होता भी है, रेनफॉल पर डिपेंड करते हैं, लेकिन रेनफॉल का पैटर्न भी हमारे यहां बहुत अजीब है। आप अगर वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया देखते हो या फिर नॉर्थ वेस्टर्न देखते हो, वहां पर रेनफॉल बहुत कम है। और वही आप ईस्टर्न साइड जाओ, नॉर्थ ईस्ट में जाओ, वहां रेनफॉल बहुत ही ज्यादा है, तो पैटर्न भी अलग। फिर आप देखो यहां पर बात आ जाती है ड्रॉट्स को लेकर और फ्लडिंग को लेकर। आप मराठवाड़ा जैसे रीजन देखो, वहां पर हर दूसरे साल आपको ड्रॉट कंडीशन दिखेगी। और वही इंडिया में ऐसे भी एरिया है जहां पर हर साल फ्लडिंग होती है। तो अगर हमें इन सारे इश्यूज को सॉल्व करना है तो उसके लिए एक ही डायरेक्ट सॉल्यूशन हो सकता है कि आप रिवर को इंटरलिंक करो। और ये बात इंडिपेंडेंस से पहले सर आर्थर कॉटन, जो कि एक इंजीनियर थे, इरिगेशन इंजीनियर, उन्होंने सबसे पहले हमारे सामने रखी थी। इंडिपेंडेंस के बाद हमने देखा के एल राव, डॉक्टर के एल राव, इन्होंने भी सेम बात कही। तो इसलिए हम सोच रहे हैं कि ऐसा किया जाए। अब इससे हो सकता है कि हम वाटर रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स इंडिया में ओवरऑल है उन सारे प्रॉब्लम्स को एक साथ सॉल्व कर सकते हैं बाय रीडिस्ट्रीब्यूटिंग द वाटर। इसके बाद हम और कुछ चीजें भी कर सकते हैं। जैसे आप देखो, हम बात करते हैं इनलैंड नेविगेशन की। जैसे आप रोड से ट्रैवल करते हो, सामान ले जाते हो, रेलवे से ले जाते हो, एरोप्लेन से लेके जाते हो, शिप से लेके जाते हो। लेकिन आप नोटिस करो, जो शिप से हम भेजते हैं वो हम बाहर जो ओशंस है उसमें भेजते हैं। हमारे यहाँ जो रिवर्स है, डोमेस्टिकली हमें अगर एक्सपोर्ट या फिर ट्रेड एक्टिविटीज करनी है, जो इनलैंड वाटरवेज है उसका भी तो यूज किया जा सकता है। तो ये इंटरलिंकिंग से क्या होगा, आप उसका यूज करने लगोगे, इससे होगा ये, जो भी लॉजिस्टिकल कॉस्ट है एक जगह से दूसरी जगह प्रोडक्ट भेजने का, वो कॉस्ट कम हो जाएगा। आप नोटिस करो, रोड से भेजो, एयरवेज से भेजो या रेलवे से भेजो, इन सब के कंपैरिजन में जो इनलैंड वाटरवेज है उसका लॉजिस्टिकल कॉस्ट कम रहता है। फिर आपका रेल और रोड के ऊपर जो डिपेंडेंस है वो कम होगा, तो जो ट्रैफिक है वो कम हो जाएगा, पोल्यूशन भी कम हो जाएगा, क्योंकि आपको बाइक्स, कार्स या फिर जो भी आप यूज कर रहे हो कम यूज करोगे। तो ये सारी चीजें फायदेमंद। फिर आप देखो, जब आप इंटरलिंक कर रहे हो तो जिस एरिया में पहले पानी नहीं था वहां पर जब पानी आ गया, एग्रीकल्चर वहां पर जो भी है वहां पर इरिगेशन फैसिलिटीज आप प्रोवाइड कर सकते हो। जैसे बुंदेलखंड वाला रीजन है, वहां पर पानी कम है, वहां आप इरिगेशन प्रोवाइड करो। कहा जा रहा है total 35 million hectares land irrigation के अंडर आ सकती है ड्यू टू दीज प्रोजेक्ट्स। फिर आप बात करते हो पावर जनरेशन की। देखो, ये जो पानी है, आप कैनाल बना रहे हो, रिजर्वॉयर्स बना रहे हो, ऐसे रिजर्वॉयर्स के ऊपर आप देखते हो कि आप एक हाइड्रो पावर प्लांट बिल्ड कर सकते हो, उससे आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हो। कितनी? अराउंड 35 गीगावाट्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। अच्छा प्लान है। फिर आप ओवरऑल जो हम इंडियंस है उनको जो भी फार्मिंग करनी हो, फिशिंग करनी हो या फिर पीने के लिए पानी चाहिए, वो सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो सकते हैं इस सारे प्लान से। अब देखो, प्लान तो अच्छा है, लेकिन बहुत सारे चैलेंजेस इसको लेकर हमारे सामने आ सकते हैं। जैसे नंबर एक है क्लाइमेट चेंज। कहा जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज का इंपैक्ट कुछ ऐसा होगा कि by 2100 we will observe the entire Hindu Kush glacier जितना है ना, उसका वन थर्ड आप देखोगे खत्म हो जाएगा, वो ग्लेशियर मेल्ट हो जाएगा। फिर आप जो कह रहे थे कि हमारे हिमालयन रिवर्स तो पेरिनियल है, बारह महीने पानी है, जब ये मेल्ट हो जाएगा तो उनके पास भी पानी नहीं रहेगा, तो लॉन्ग टर्म में हमारा प्लान हमें महंगा पड़ सकता है।
दूसरा, अगर आप तो आपको रिवर्स लिंक करनी है तो जो आपको बीच में लैंड है वो लैंड आपको जरूरी पड़ेगी, वो लैंड अब पानी के नीचे आ जाएगी। अब ऐसी लैंड जिसकी भी है आपको उससे वो लेनी पड़ेगी। फिर ऐसे लोग जो इस लैंड पे डिपेंड करते थे, वहीं पे रहते थे, उनका क्या? उनकी जॉब जाएगी, उनको माइग्रेट करना पड़ सकता है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स उनको लेकर आएंगे। फिर तीसरा, हमारे ऊपर बहुत ज्यादा फाइनेंशियल बर्डन भी आएगा। मजाक नहीं है इतने सारे रिवर्स को इंटरलिंक करना। 2001 में एस्टिमेशन निकाला गया था कि 5 लाख करोड़ तक का खर्चा आ सकता है, और आज के टाइम का इन्फ्लेशन देख के तो लगता है बहुत ज्यादा आएगा। फिर बात आती है एनवायरमेंट की। देखो, रिवर की अपनी एक इकोसिस्टम है, उसके अंदर अपनी एक बायोडाइवर्सिटी है, जो भी फिश, जो भी स्पीसीज उसके अंदर है, आप अगर उसका कोर्स चेंज कर दोगे तो वो बायोडाइवर्सिटी लॉस हो सकती है। फिर मान लो अगर आपने कोई बहुत ही पोल्यूटेड रिवर है उसको थोड़ी सी क्लीन रिवर के साथ लिंक कर दिया, तो ये जो क्लीन रिवर थी वो भी बर्बाद। फिर बात आती है इस प्रोजेक्ट के वायबिलिटी की। आपने कहा कि आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करोगे, लेकिन जनरेट करने के लिए आपको जो भी रिजर्वायर्स होंगे वहां पर पानी को पंप करना पड़ेगा हायर लेवल पर पहुंचाने के लिए। अब ये जो पानी को पंप करना है उसके लिए इलेक्ट्रिसिटी अलग से लगेगी, और कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि इसके लिए जितनी इलेक्ट्रिसिटी लगेगी उतना तो वो प्लांट खुद निकाल भी नहीं पाएगा इलेक्ट्रिसिटी, तो ये आपको इकोनॉमिकली वायबल नहीं लग सकता। फिर इतना ही नहीं है, थोड़ा सा इंटरनेशनल इशू भी आ सकता है। आपने अगर गंगा रिवर के ऊपर इस तरीके के रिजर्वायर्स बनाए या फिर पानी को डाइवर्ट किया, ये बात बांग्लादेश को बिल्कुल पसंद नहीं आएगी, क्योंकि उनके यहां पानी का सप्लाई कम हो सकता है, इससे इंडिया बांग्लादेश रिलेशंस खराब हो सकते हैं। डोमेस्टिकली भी प्रॉब्लम आ सकता है। जैसे आप आंध्र प्रदेश, केरला, सिक्किम, इनसे पूछोगे ना, ये लोग कहते हैं कि कोई जरूरत नहीं है इंटरलिंकेजेस की। और ऐसा क्यों? क्योंकि इनका पानी का सप्लाई कम हो सकता है। और एक लॉन्ग टर्म वाली बात कही जाती है कि around in hundred years river itself changes its course. जिस तरीके से रिवर फ्लो करती है ना, वो उसका पाथ चेंज कर देती है। तो किस तरीके से आप लॉन्ग टर्म में इस प्लान को सस्टेन कर पाओगे, ये सवाल है। इसीलिए बहुत सारे स्कॉलर्स, एक्सपर्ट्स कुछ सजेशंस देते हैं। पहला उनका कहना है कि आप अपने यहां पर जितना वाटर को सेव कर सको उस पर काम करो। जैसे आपके यहां इरिगेशन करना है, आप ड्रिप इरिगेशन या फिर माइक्रो इरिगेशन जैसी टेक्निक्स का यूज करो। दूसरा, जो भी ग्राउंड वाटर आपके पास है आप उसको ठीक से मैनेज करो ना। जो भी वहां पर एक्वीफर्स वगैरह होते हैं उन्हें आप रिचार्ज करो। जैसे आप देखो, ये आपका घर होगा, आपको पानी ग्राउंड वाटर से जो निकालते हो, ये नीचे इस तरीके का आपको दिखेगा स्टोरेज, इसको हम कहते हैं एक्वीफर। अगर इसको हम रिचार्ज कर पाते हैं तो इट इज बेटर। तीसरा, वर्चुअल वाटर एक्सपोर्ट को कम करो। इसका क्या मतलब हुआ?
देखो, जब हम राइस वगैरह प्रोड्यूस करते हैं और वो राइस हम बहुत ज्यादा बाकी कंट्रीज को एक्सपोर्ट करते हैं, पर हम एक बात भूल जाते हैं कि राइस प्रोड्यूस करने में हमने बहुत सारा पानी लगाया है। तो वर्चुअली देखा जाए तो हम एक्चुअली राइस नहीं पानी भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, which is not a good thing. तो लोग कहते हैं कि आप ये एक्सपोर्ट या तो कम करो या फिर ऐसे वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स आप इंपोर्ट करो दूसरी कंट्रीज से। फिर इसके बाद बात आती है कि कुछ ऑल्टरनेटिव भी चूज किया जाए, जैसे एक है नेशनल वाटरवे प्रोजेक्ट। इसमें आप क्या कर सकते हो, आपको जो पंपिंग के लिए पावर इलेक्ट्रिसिटी वगैरह लग रही थी, पंपिंग की जरूरत ही नहीं। आप सिंपली जो भी फ्लड वाटर है, कहीं पे अगर फ्लडिंग वगैरह हो रही है, उसी पानी का यूज करके नेविगेशन किया जा सकता है under this national waterway project. तो ये भी अच्छा है एक ऑल्टरनेटिव ऑप्शन। फिर आप जो एनवायरमेंट को प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, बायोडाइवर्सिटी लॉस हो सकती है, इसको पहले ही असेस कर लो, इसका पूरा क्या इंपैक्ट होगा चेक कर लो। जो भी पोल्यूशन की वजह से इश्यूज होने हो सकते हैं उसको लेकर आप कोई ना कोई पहले ही सॉल्यूशन निकाल लो। फिर लैंड एक्विजिशन, जो भी आपने कहा कि लैंड लोगों से लेनी पड़ेगी, तो उन लोगों को फेयर कॉम्पेंसेशन मिलना चाहिए, उनको अलग से जॉब सिक्योरिटी जो भी उन्हें चाहिए सब कुछ गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इंश्योर करे। और जो बाकी कंट्री से इशू आ सकता है जैसे बांग्लादेश वगैरह, तो आपको डिप्लोमेटिक चैनल्स का यूज करना पड़ेगा, उनसे बात करनी पड़ेगी और किसी सॉल्यूशन पे आना पड़ेगा, तब जाके ऐसे प्रोजेक्ट्स हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो this is all about interlinking of rivers. Thank you so much for watching this video.